उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से पंचायत की जो पंचायत सहायक के जो पद हैं उसके लिए और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो पद हैं उसके लिए विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। यहाँ पर जो आवेदन है वो आज से शुरू हो चुके हैं और आपको ये आवेदन जमा करवाने हैं। तो इसकी कुछ डिटेल्स हम देख लेते हैं, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, थोड़ी सी हम जानकारी लेंगे। इसके अलावा इसका जो फॉर्म है वो हमें कैसे भरना है वो भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखें तो यहाँ पर कंप्लीट जानकारी दी गई है। ये पूरा विज्ञापन आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर आप देखें तो पंचायत सहायक और accountant cum data entry operator के पद पर चयन हेतु निम्नांकित योग्यता और विवरण के अनुसार आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। टोटल जो पद है अड़तालीस सौ इक्कीस पद रखे गए हैं। इसकी जो ऑफिशियल साइट है वहाँ से आप आवेदन पत्र प्राप्त कर सकते हैं। ये जो साइट है वो दी गई है और इसकी जो अंतिम दिनांक है वो आप देखें पंद्रह छः दो हज़ार चौबीस से शुरू हो रहे हैं और तीस छः दो हज़ार चौबीस अंतिम दिनांक रखी गई है। तो इसकी हम और भी जो जानकारी है वो हम देख लेते हैं। जो खास खास जानकारी है, इसकी जो मेरिट लिस्ट है वो कब आएगी वो सारे यहाँ पर दी गई हैं। तो जो भी मेरिट लिस्ट बनेगी उसकी दिनांक सात जुलाई दो और चौदह जुलाई के बीच में आपकी मेरिट लिस्ट मिलने वाली है और जो नियुक्ति है वो आपकी बाईस जुलाई तक हो जाएगी। अगर सब कुछ सही रहता है, इसी हिसाब से चलता है तो यहाँ पर आप देखें तो आपका जो पूरा जो फॉर्म है वो कंप्लीट होकर बाईस जुलाई चौबीस जुलाई तक आपका कंप्लीट काम हो जाएगा और आपके एक नौकरी आपको मिल जाएगी। तो इसके लिए आपको भी आवेदन करना है, आप अगर एलिजिबल हैं तो वो सारी जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसकी हम थोड़ी सी और जानकारी लेंगे, हमें कैसे क्या करना है, इसका जो ऑफलाइन फॉर्म है वो कैसे फिलअप करना है, वो भी सारी जानकारी हम लेने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि हमें ये काम किस प्रकार करना है। तो इसके लिए थोड़ी सी और जानकारी देखते हैं। इसके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर आवेदन जमा करवाने की जो अंतिम तारीख है पंद्रह जून से तीस जून तक रखी गई है। तो इस डेट के अंदर अंदर आपको अपने आवेदन जमा करवा लेने हैं। इसके अलावा जो संबंधित अधिकारी है वहाँ पर ये आपके जो आवेदन आप जमा करवाएंगे वो एक से छः जुलाई के बीच वापस वहाँ पर चले जाएंगे, मतलब आगे के डिपार्टमेंट में सबमिट हो जाएंगे। सात जुलाई से चौदह जुलाई के बीच में आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी जाएगी। उसके बाद में जिला अधिकारी की अध्यक्षता में एक समिति गठित की जाएगी, उसमें रिकमेंडेशन सब कुछ, इंस्पेक्शन सब कुछ लिया जाएगा और पंद्रह से इक्कीस जुलाई तक ये सारी प्रक्रिया होगी। उसके बाद में आपका जो नियुक्ति पत्र है वो आपको बाईस जुलाई से चौबीस जुलाई के बीच में आपको मिल जाएगा। इसमें एलिजिबिलिटी का जो क्राइटेरिया है उसमें जो आवेदक है वो बारहवीं पास किया हुआ होना अनिवार्य है। इसके अलावा और भी आपके पास एजुकेशन है तो वो आप प्लस में आप भर सकते हैं, जिससे कि आपकी मेरिट में आपको फ़ायदा हो, आपका जो एक्सपीरियंस है उसमें आपको फ़ायदा हो। इसके अलावा यहाँ पर जो आवेदक है वो उसी ग्राम सभा का निवासी होना चाहिए। तो ये यूपी का है तो वहाँ की जो ग्राम सभा है वहाँ का निवासी होना चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और भी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी है तो वो हम देख लेते हैं। उसके बाद इसका फॉर्म कैसे भरना है वो भी हम देख लेंगे। यहाँ पर आप एज लिमिट आप देखें अठारह से चालीस वर्ष के बीच में है और आरक्षित वर्ग के लिए कुछ ऊपर की जो आयु छूट है वो भी दी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका मेरिट बेस पर होने वाला है, आपके कोई एग्ज़ाम नहीं होगा। और इसका आपको जो फॉर्म है वो आपको कंप्लीट करना है, ज़रूरी जो दस्तावेज है वो आपको कंप्लीट करने हैं, उसके साथ में फ़ोटोकॉपी लगाने और अपने जो भी ग्राम पंचायत है, विकासखंड अधिकारी कार्यालय और पंचायती राज जिला अधिकारी की ऑफिस है, वहाँ पर आपको रजिस्टर डाक के माध्यम से या फिर व्यक्तिगत रूप से भी आप इसे जमा करवा सकते हैं। तो आपको जो ऑफलाइन फॉर्म है वो डाउनलोड कर लेना, उसे भर लेना। इसका जो ऑफलाइन फॉर्म है वो कैसे भरना है वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर जो ऑफलाइन फॉर्म है वो इस प्रकार का आपको मिल जाएगा, एक पेज का फॉर्म है। सबसे पहले आपको अपनी जो आवेदित ग्राम पंचायत है, आपको अपनी ग्राम पंचायत का नाम लिखना है, उसका विकास खंड का नाम लिखना है, जनपद का नाम लिख लेना है। यहाँ पर आपको एक लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगाना है, आवेदक का नाम, आवेदक के पिता का नाम भरना है, माता का नाम भरना है और जो जन्मतिथि वो आपको हाई स्कूल की यानी कि जो टेंथ की जो या ट्वेल्थ की जो मार्कशीट है उसके हिसाब से आयु लिखनी है। और आयु की जो गणना एक जुलाई 2023 के हिसाब से आपको करके कितने दिन, कितने वर्ष, कितने महीने हो रहे हैं वो यहाँ पर भरने हैं। यहाँ पर आपको जेंडर लिख लेना है। यहाँ पर आप कौन सी कैटेगरी से आते हैं, S T, S C, O B C सामान्य से, वो लिखना है। स्थायी पता लिखना है, पत्र व्यवहार का पता लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है। यहाँ पर आपको क्रम संख्या के हिसाब से पहले टेंथ का, ट्वेल्थ का, उसके बाद में आपने बीए कर रखी है, बीए आपने कुछ कंप्यूटर कोर्स डिप्लोमा कर रखा है, ग्रेजुएशन कर रखी है, वो लिखना है। यहाँ पर बोर्ड का नाम यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर परीक्षा का नाम लिखना है, कौन सी आपने एग्जाम में ट्वेल्थ का हो गया। उसके बाद में आपके सब्जेक्ट टेंथ का है तो ऑल सब्जेक्ट, यहाँ पर कितने का पूर्णांक था, कितने आपको नंबर मिले, कौन सा आपका ए बी सी आपकी जो श्रेणी है फर्स्ट डिवीज़न सेकंड डिवीज़न वो लिखने, कितने परसेंटेज बने यहाँ पर लिख लेने। तो जितने भी कॉलम है जहाँ जहाँ तक आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो सारा यहाँ लिखना है। अगर आपको पंचायत का ऐसा कुछ कार्य का अनुभव है तो वो यहाँ पर आपको लिख देना है। कोविड नाइन्टीन से आप अगर किसी के हैं वारिस हैं तो यहाँ हाँ करना, अन्यथा यहाँ पर नहीं कर देना है। मतलब कि कोविड नाइन्टीन में अगर आपके फैमिली में किसी की डेथ हुई, उनके अगर आप वारिस हैं तो आपको ये भरना है, बाकी आप नहीं करके बाकी की जो जानकारी है वो आप खाली छोड़ सकते हैं। अगर आप हाँ करते हैं तो मृतक से संबंध लिखना, आप पुत्र है या अविवाहित पुत्री है, विधवा पुत्री है, कुछ भी है जो आपको यहाँ पर लिख देना है। मृत्यु की तिथि लिखनी है, उसके बाद में जितनी भी रिपोर्ट्स है वो सारी आपको संलग्न करनी होगी। उसके बाद में यहाँ पर आपको साइन कर लेने, यहाँ पर डेट लिख देनी है। ये वाला जो है आप जमा करवाएंगे तब वहाँ पर प्राप्तकर्ता यहाँ पर हस्ताक्षर और मोहर कर देगा, तो ये आपको कंप्लीट करना है। इसके साथ में आपकी जो मार्कशीट की फ़ोटोकॉपीज़ है वो लगानी है, जो भी आपकी एक्सपीरियंस का है वो लगानी है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है उन सभी की फ़ोटोकॉपी आपको इसके साथ में लगानी है। उसके बाद में ये जो फॉर्म है वो आप व्यक्तिगत रूप से या फिर डाक पोस्ट के माध्यम से भी अपनी ग्राम सभा में जहाँ भी आपकी ग्राम पंचायत लगती है वहाँ पर आपको जमा करवा लेने। ये सारी प्रोसेस आपकी ऑफलाइन ही रहने वाली है, तो ये बाकी का काम अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। तो आशा करूँगा आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।